Hello and welcome to my channel Bluechip Finance. Estimation के पार्ट फाइव को uh, हम स्टार्ट करते हैं uh, और इस पार्ट के अंदर uh, हम फार्मूला नंबर फाइव को डिस्कस करेंगे। Estimation for confidence interval for population mean mu, small samples where n is less than 30 and sigma known. अच्छा, इसका मतलब ये है जी कि Estimation मैंने स्टार्ट के अंदर भी बात की थी कि Estimation नाम से ही जाहिर है is to estimate about population parameter with the help of some statistic. Statistic is associated with sample, whereas parameter uh, is associated with population. तो हम सैंपल की कुछ कैलकुलेशंस की मदद से हम पॉपुलेशन पैरामीटर को जानने की कोशिश करते हैं, उसको एस्टिमेट करने की कोशिश करेंगे। तो सैंपल अगर स्मॉल हो, स्मॉल सैंपल टेक्निकली इसको Statistics के अंदर कंसिडर किया जाएगा कि अगर ये लेस देन थर्टी है, uh, यानी कि एक पॉपुलेशन थी जो पॉपुलेशन में भी थ्री हंड्रेड हो, इवन थ्री थाउजेंड हो, उसमें से हमने सैंपल लिया रैंडम थर्टी का या उससे बिलो, और जिसके अंदर सिग्मा नोन, सिग्मा नोन का क्या मतलब है? सिग्मा नोन का ये मतलब है कि आपको पॉपुलेशन की स्टैंडर्ड डेविएशन आपको मालूम है, लेकिन बाकी आपके पास कोई डाटा नहीं है। तो ऐसी सूरत में हम जो फार्मूला अप्लाई करेंगे वो फार्मूला है x bar plus minus z alpha by two sigma over n under root. अब इसकी एक क्वेश्चन बना लेते हैं कि अ सैंपल ऑफ 21 मेजरमेंट्स, तो पहली चीज़ यहाँ पे जस्टिफाई हो गई कि सैंपल साइज स्मॉल है। A sample of 21 measurements of the breaking strength of rope, के कोई रोप थी उसके आपने 21 सैंपल लिए और उसकी ब्रेकिंग स्ट्रेंथ आप देखना चाहते हैं, यानी कि ओवरऑल पॉपुलेशन की ब्रेकिंग स्ट्रेंथ क्या होगी कि ये कितना ज़ोर लगाने से ये टूटेगी। तो उसका जो मीन निकला कि अगर 210 ग्राम्स का वेट डाला जाए तो उसकी जो ब्रेकिंग स्ट्रेंथ है यहाँ तक है, और एंड पॉपुलेशन स्टैंडर्ड डेविएशन जिसको हम सिग्मा, यहाँ पे एक बात ज़हन में रखें कि अगर वो ऐसा भी हो सकता है कि वो ये सिग्मा का साइन ना दे और सिर्फ आपको कह दे जी पॉपुलेशन स्टैंडर्ड डेविएशन, तो याद रखें कि इसको सिग्मा कहेंगे आप। और अगर ये होती सैंपल स्टैंडर्ड डेविएशन तो इसको हम एस कंसिडर करते, लेकिन ये पॉपुलेशन स्टैंडर्ड डेविएशन है तो ये सिग्मा इज 35 ग्राम्स, यानी इनके बीच में जो डिस्पर्शन है, जो आपने पार्ट वन के अंदर मेजर्स ऑफ डिस्पर्शन पढ़ा था, उसके अंदर क्या जी कि ये डिस्पर्शन का मेजर है, डाटा के बीच में जो स्कैटर्डनेस है, तो वो कहता है जी कि ये 35 ग्राम्स है। Find 95% confidence limits of actual mean breaking strength. तो यहाँ पे सबसे पहले तो हम डाटा डिराइव करते हैं इसमें कि क्या क्या डाटा गिवन है। सबसे पहले 21, तो n इक्वल्स टू 21। उसके बाद जो आपका सिग्मा है यानी population standard deviation that is 35, और जो सैंपल मीन है वो है 210 ग्राम्स, 210 ग्राम्स। और उसके बाद ये तीन तो आगे मेन डाटा की चीज़ें, उसके बाद 95% confidence limits of actual mean breaking strength. तो सबसे पहले तो हम टेबुलेटेड वैल्यू निकालेंगे ये क्या बनेगी। तो ये आ, कुछ स्टूडेंट्स ने आ, आप में से टेबल के बारे में पूछा था, तो इसमें मैं एक दफ़ा फिर रिपीट कर देता हूँ कि इसको कैसे देखा जाता है। तो सबसे पहले आप कैलकुलेट करें अल्फ़ा। अल्फ़ा किसके बराबर होगा? सिंपली जितना कॉन्फिडेंस आपको बताया जाए उसको वन में से आप माइनस करें उसकी फ्रैक्शन को, यानी 95% है तो वन माइनस ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव और ये अल्फ़ा आपका बन गया 0.05। उसके बाद चूंकि हमें चाहिए होता है अल्फ़ा बाई टू, तो इस अल्फ़ा बाई टू को ये जिस वक्त 0.05 को डिवाइड करेंगे टू पे तो ये बन जाएगा 0.025। अब आप ऐसे करेंगे कि go to Z distribution table and find, इस वन में से इसको दोबारा माइनस करें, one minus zero point zero two five equals to zero point nine seven five. अब आप चले जाएं जेड टेबल के अंदर और जेड टेबल के अंदर इस वैल्यू को लोकेट करें, या तो एग्जैक्टली ये वैल्यू होगी, अगर नहीं तो रेंज में होगी। रेंज का क्या मतलब है कि एक वैल्यू इससे कम और एक इससे ज़्यादा होगी तो फिर वो डबल रेंज आ जाएगी आपके पास। तो यहाँ पे हम टेबल में जेड टेबल में जाते हैं और इसको तलाश करते हैं कि ये वैल्यू किधर लोकेट करती है। तो ये आ गया जी जेड टेबल। जेड टेबल के अंदर 0.975 ये देखें ये यहाँ पे है और ये एग्जैक्टली है। तो आप देखें कि इसकी जो रो नंबर है वो क्या है 1.9, और 1.9 के बाद आप देखें इसका जो कॉलम नंबर है वो क्या है 6, तो ये इसकी टेबुलेटेड वैल्यू बन जाएगी 1.96। तो 1.96 इसकी टेबुलेटेड वैल्यू है। अब आगे बड़ा सिंपल है, जस्ट इस फार्मूला के अंदर आप वैल्यूज को पुट करके एक दफ़ा प्लस करें और एक दफ़ा माइनस करें और दो कैलकुलेशंस आपके पास आ जाएंगी, 224.9699 और 195.0301। मतलब इसका ये हुआ कि आपने जो सैंपल लिया था उसकी बुनियाद पे आपने पॉपुलेशन जो मीन है वो आपका सैंपल का मीन कितना था 210, और इस कैलकुलेशन के बाद हमने ये एस्टिमेट किया कि वो जो पॉपुलेशन है वो मे बी थाउजेंड रोप्स हों, मे बी थर्टी थाउजेंड रोप्स हों, उन तमाम की जो ब्रेकिंग स्ट्रेंथ है वो इस रेंज के बीच में, यानी कि 195.0301 2224.9699। तो ये था जी इसका फार्मूला नंबर 5, और ये टेबल्स एंड के ऊपर गिवन है, इसकी बेशक आप पिक्चर बना लें या बहरहाल ये जो टेबल है जेड डिस्ट्रीब्यूशन का, इसमें से वैल्यू देखना ये सबसे ईजीएस्ट वे है जेड टेबल की वैल्यू देखना। तो नेक्स्ट फार्मूला नंबर 6 अगली वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे।